नमस्कार दर्शकों मेरे तर्शक अपताइक बफर्श से आपका स्वागत करता हूं दर्शकों इस वक्त कोवड-19 की जो सिचुएशन है वो अलार्मिंग हो चुकी है जी यहां चारों तरव से माहूल जो एक डर सा जो है वो उत्पन हो चुका है अगर हम होस्पिटल मेनेजमेट की बात करें तो यहां पर प्लैनिंग ना होने के कारण घुस्पिटल की जो फेशलीटिस है जो पेशन्ट्स को मिलनी चाहिए वो प्रापर ना होने के कारण आपका नम पलक पलग जी आपसे ये जाना चाहेंगे कि इस समय जो करोना को लेकर है क्या स्थिति है क्या उससे कोई डर की स्थिति लग रही है किस तरह से आप देखने हैं समय करोना को देखे अगर करोना की बात की जाए तो ये एक तरह से बिमारी तो है ही है बट कुछ कहीं न कहीं ये अब आज की सिजुएशन में जो है इसने पैनिक भी क्रियेट किया हुआ है वो उसकी वज़े ये हो सकती है कि स्टार्टिंग में पहले गवर्मेंट ने काफी ही जादा था और उसको लोगों ने फॉलो भी किया था अब कहीं न कहीं गवर्मेंट भी लीनेंट हो गई है और लोगों में पर ये इस ती जादा डर लग रहा है क्योंकि जैसे कि देखा जाए कि हॉस्पिटल में फिसलिटी जो है वो नहीं है इस टाइम अगर कोई हॉस्पिटल च लगाते हैं जैसे ऐसी है तो वहां पे जो वेंटिलेटर सारे फंक्षिनल है लेक्न जरूरूर्ट पढ़ने चाहिए आपके पास इस समय कितने वैंट रहे हैं जिस पेशेंट को बढ़ेंगे उसको जुरूर लगाएंगे लेकिन हर पेशेंट को बैंटिलेटर की जूरूर वहां लोग जाने से भी डर रहे हैं। चाहते हैं और क्या चाहती हैं किस तरह का सुधार होना होना चाहिए। सबसे पहले तो अभी फिलहाल जैसे की डेथ रिट शो काफी ज़ादा बढ़ रही है तो पहले तो शायद ये बड़ा जरूरी है कि लॉक्डाउन लगा लेना चाहिए एक तो सबसे पहले है कि गौर्बर्मेंट हॉस्पिटल में फिसिल्टी एवलेबल होनी चाहिए दूसरा लोगों के लिए इजी हो जाए कि हम उन्हें हर चीज प्रोवाइड हो वहाँ पर इससे बेंटिलेटर पर नहीं डालना मुरीच को उसको अगर आक्षिजिन दे के उससे बैटर रहेगा और एक और आया बाइप सिस्टम उसमें भी बेंटिलेटर लगाना पेश्ट के फेस और नोज पर रखके हाई फ्लो आक्षिन दी जा सकते हैं अब रिच्ट सर आपका नम पंकज विच्ट सर आपसे जहना चाहेंगे कि इस समय जो हॉस्पिटल की सिच्वेशन है वो दिन प्रते दिन जो है बत से बतर होते जा रही है क्या कहना चाहेंगे आप कहना कहा है इसम प्रते प्रते जो हैं उनको तो बहुत ज्यादा प्रोब्लम में कि कोई और हॉस्पिटल है नहीं है जहां पर जाके वह करें नराइने में नराइना में जाओ तो वहां पर वह एडमिशन ही नहीं देते तो यह जम्मू के लोगों के लिए बहुत जादा सच्वेशन जो है बड़ी प्रिक्योश्यस सेच्वेशन बनगी हुई है तो गोवर्मेंट ने आज 6-7 महिने होने लगे हैं तो गोवर्मेंट ने कुछ ना कुछ तो इंफरस्ट्रक्चर क्रेट करना चाहिए था हॉस्पिटल में और ऑक्सिजन प्लांट लगाना चाहिए था यह ऑक्सिजन प्लांट नहीं होना चाहिए था यहां जब से हॉस्पिटल बना है बात यह है दरसल की गोवर्मेंट जो है बड़ी ज्यादा अंसीरियस मोड के उपर है वो आज दिन तक उन्होंने यह नहीं सोचा कि जब से यह 30-40 साल का यह हॉस्पिटल बना हुआ है तो यह चीज़े प कैसे करेगा अंदर जाओ डॉक्टर्स नहीं मिलते हैं जो डॉक्टर हैं उनसे कुछ पुछो जवाब नहीं मिलता मता की सिच्वेशन टोटल क्यास बन गी हुए है वहां पर लोग उदर जाने से कद्रा रहे हैं क्योंकि लोगों के पास विचारों के पास option कोई नहीं है कि जिनको विचारों कोविट में फस जाते हैं लोग उनको आजाकर होस्पिटल में जाना पड़ता है और वहां पर कोई फिजिल्टी नहीं अभी आपने सुना होगा पिछले दिनों में oxygen की इतनी कमी होगी जिससे हैं से कैजिल्टी हो गई तो मैं तो जे गुर्मेंट से कहू होगी किसी बेन प्रजेक्ट को बंद करें और हॉस्पिटल की तरफ आपना पैसा डाइवर्शन करें उतर क्योंकि एक हैड का पैसा दुए हैड दूसरे हैड में जा सकता है और बेसिक जो नीड है लोगों की वह जुरूरत पूरी करें जिससे लोग कुछ हो जाएं और इत जो है खासका करनक मंडी और वेर होस ने अपनी मर्जी से लगाया की सिच्वेशन को देखते हुए तो क्या बाकी जो मार्केट्स हैं वहां पर भी ऐसी सिच्वेशन है वहां भी लॉगड़ून लगना चाहिए मैं तो जही कहूंगा कि जैसे वेर होस वालों ने बड़ा अ साथ बज़े का टायम है उसको पांच बज़े तक कर लें पांच बज़े तक बैसे भी मार्केट में काम तो हैं नहीं है बैठे रहते हैं पांच ना होनी की वज़ा से लोगों में नौर्मली डर लग रहा है विकास मैं जानता हूं मेरे एक दोस्तों के किसी रिलेटिव को हुआ था तो ऑक्सेजन सप्लाई की वज़ा से जो है वो उनको वहां पर बैड नहीं मिल रहे थे और जो एडमिट थे वहां से निकलना चाहते थे तो उनका कोई बड़ा ही कैजुवल सा एटिटूड है जेएमसी का भी और वो कोई सटेस्वेक्टरी जवाब भी नहीं देते हैं जिस वज़ा से एक दर तो बना हुआ है लोगों में और अगर आप देख रहे हैं जिसमें इतना नहीं है तो उनको और जादा से जादा अप इतना ट्रीटमेंट करवाने चेक अप करवाने के लिए डॉक्टर से वहां मुझे एलाव नहीं किया है तो आप यह सुचे मुझे पहले दो यह सो किलोमेटर ड्राइव करके आना पड़ रहा है और हॉस्पिटल मेरे जो घर के बिलकुल दस किलोमेटर पर है वहां पर भी तो यह एक थोड़ा सा सीरिस इशू है इस पर गर्विंट को काम करना चाहिए और इन फैक्ट मैंने भी श्राइंड वोल्ट से भी बात की थी कि आपको जाता से जाधा बिट्स बनाने चाहिए हैं यहां पर कोई असी पेशेंट्स अभी हैं एड्मिटिट जिनको ऑक्सिज परदब करें कर रहे हैं इन सबी करोना की बात करें तो करोना एक ऐसा वाइरस जो इनवीजिबल होने के गर्व जो है वह अपना पर चंड रूप वह दारन कर चुका हाँ हॉस्पिटल की बात करें को तो रेल डिप conse a यहां पर आते हैं लेवल टू लेवल टू वो पेशेंट्स होते हैं जिनको ऑक्सिजन और टेबलेट जो है वो चाहिए होती है वह इन दुसी तरह से हम अगर लेवल थी के पेशेंट्स की बात करें उन्हें इंजेक्शन वेंटी लेटर और ऑक्सिजन जो है वो चाहिए होता लेकिन हॉस्पिटल्स की बात करें, GMC की बात करें, तो यहाँ पर ऑक्सिजन की कमी है, वेंटीलेटर्स की कमी है परशासन को एक कदम और उठाना चाहिए, परशासन को एक अपील करनी चाहिए और लोगों के सामने आना चाहिए और उन्हें बताना चाहिए कि इस गड़ी में वो उनके साथ है पून रूप से जो है वो आम जंता का साथ दे रहे हैं उन्हें अवेर कर रहे हैं उनका इलाज जो है प्रॉपर डंग से किया जाएगा लेकिन परशासन की यहां कमी नजर आत कर देदिये झाल को है प्रॉपर प्रॉपर चाहिए जन्हें हो चाहिए से किक एंट सैङ्घसात्रे ओंग रहेँख एफraках।